Hello guys, welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग इस वीडियो में 50 प्लस मोस्ट important idioms के बारे में जो है चर्चा करेंगे। ये idioms जो है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल होगा। इन 50 idioms में से ही जो है आपके एग्जाम में आएगा। आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से देखिएगा और हम इस वीडियो में जो है आपको ट्रिक से जो है सारे idioms को समझाएंगे ताकि एक बार में जो आपको सारा idioms याद हो जाए और दोबारा वीडियो को देखने की जो है ज़रूरत भी ना पड़े। तो चलिए हम लोग ट्रिक के साथ स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगा करे तो आप हमारी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर किया करिए और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। पहला इडियम हमारा है रेड लेटर डे। इसका मतलब होता है very important day और मेमोरेबल डे, यानी अति खुशी का दिन। इसको हम लोग याद कैसे करेंगे? जैसे कैलेंडर होता है, कैलेंडर में जो इम्पोर्टेंट दिन होता है उसको जो है रेड कलर से लिखा होता है, तो हम लोग ऐसे याद कर लेंगे कि जो रेड कलर से लिखा रहता है वो बहुत ही जो है महत्वपूर्ण दिन होता है और जो है खुशी का दिन होता है। तो ऐसे हम लोग याद कर लेंगे। ये इडियम जो है बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, देखिए इतनी बार जो है पूछा गया है, तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इडियम हमारा है to see eye to eye with, यानी सहमत होना, टू एग्री, किसी के साथ जो है सहमत होना। जैसे यहाँ पे देखिए मोदी जी हैं और ट्रंप है, ये दोनों जो है सहमत हैं एक दूसरे के लिए। तो इस इडियम को जो हम लोग ऐसे याद कर लेंगे। ये भी इडियम जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इडियम हमारा है to catch someone red handed. इसका मतलब होता है किसी को जो है रंगे हाथ पकड़ लेना, to catch someone doing activities या इलीगल थिंग्स, ऐसे जो है किसी को पकड़ लेना। जैसे ये है, ये औरत है, ये जो लड़का जो है कुछ चुरा के खा रहा था, इसको जो है फ़ोन चला रहा था, तो इसको जो इसकी मम्मी ने जो है पकड़ लिया, तो इसको जो है रंगे हाथ पकड़ा है। ये इडियम जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको भी हम लोग जो है ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट इडियम हमारा क्या है, born with silver spoon in one's mouth, यानी मुंह में सिल्वर का जो है चम्मच लेके जो है जन्म लेना, यानी जो है इसका मतलब होता है शाही परिवार में जो है जन्म लेना। जैसे ये लड़का देखिए बहुत ही ज़्यादा पैसा उड़ा रहा है क्योंकि ये जो है बहुत ही शाही खानदान में जो है जन्म लिया है, तो इसको हम लोग जो है ऐसे याद कर लेंगे। होप I hope कि आप लोग को वीडियो जो है अच्छा लग रहा हो और आप लोग को वीडियो जो याद भी हो रहा हो। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, अ बेड ऑफ रोजेज। इसका मतलब होता है आरामदायक स्थिति, यानी a luxurious situation and easy life. जैसे ये लड़का जो है गुलाबों का बिस्तर में जो है आराम से सो रहा है क्योंकि इसकी जो है कोई भी टेंशन इसको नहीं है, इसकी ज़िंदगी जो है एकदम आरामदायक है। इसको हम लोग कैसे याद करेंगे, अ बेड ऑफ रोजेज यानी गुलाबों से भरा हुआ जो है बेड, तो वो कैसा होगा, एक आरामदायक स्थिति होगी।
नेक्स्ट इडियम हमारा क्या है, a leap in the dark. इसका मतलब होता है बिना सोचे समझे कोई भी काम करना। इसको हम लोग कैसे याद कर लेंगे, डार्क यानी लिप इन द डार्क, इसका मतलब होता है अंधेरे में बोलना। अंधेरे में बोलना का मतलब क्या हुआ कि बिना सोचे समझे कोई भी काम करना, तो इसको हम लोग जो है ऐसे याद कर लेंगे। नेक्स्ट इडियम हमारा है अ बोन ऑफ कंटेंशन। इसका कंटेंशन मतलब होता है झगड़े की जड़। इसका मतलब होता है झगड़े की जड़, सब्जेक्ट ऑफ डिस्प्यूट। जैसे ये दो कुत्ते हैं और ये जो है हड्डी के लिए जो है लड़ाई कर रहे हैं, तो ये क्या है, ये झगड़े की जो है जड़ है। तो ये बहुत ही ईजी है, इसको हम लोग याद कर लेंगे। नेक्स्ट इडियम हमारा है रीड बिटवीन द लाइंस, यानी जो है छिपा अर्थ निकालना। इसको हम लोग कैसे याद कर लेंगे, मतलब लाइनों के बीचों बीच में जो है पढ़ना, यानी कि छिपे हुए अर्थ को भी जो है निकालना। To discover secret meaning, to try to understand. Next idiom हमारा क्या है, टाल टाक, यानी कि जो है डींग हाँकना। इसको हम लोग कैसे, टाल टाक मतलब कि बातों को जो है खींचना, बढ़ाना, यानी कि जो है किसी बात को जो है बूस्ट करना, तो यानी कि डींगे हाँकना, बढ़ा चढ़ाकर बोलना। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, आयरन विल. इसका मतलब होता है दृढ़ निश्चय वाला व्यक्ति, अ फर्म पर्सन। जैसे एपीजे अब्दुल कलाम जो थे हमारे एक आयरन विल थे। तो ये इडियम जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही बार एग्जाम में जो है आया हुआ है, तो हम लोग को याद रखना है। नेक्स्ट इडियम हमारा क्या है, एप्पल पाई ऑर्डर। इसका मतलब होता है पूर्णतः व्यवस्थित, इन परफेक्ट ऑर्डर। जैसे यहाँ पे कपड़े रखे गए हैं, ये सब जो है एकदम अच्छे से सुव्यवस्थित तरीके से जो है रखे गए हैं, यानी एप्पल पाई ऑर्डर में जो है रखे गए हैं, बहुत ही व्यवस्थित ढंग से रखे गए हैं। नेक्स्ट इडियम हमारा क्या है, men are women in the street. इसका मतलब होता है आम आदमी, a common man, an ordinary person. इसको हम लोग कैसे याद कर लेंगे, जैसे कोई भी आदमी जो स्ट्रीट पे चलता है वो कैसा होता है, आम आदमी होता है। जो बड़े-बड़े लोग होते हैं कारों में चलते हैं, तो इसको जो हम लोग ऐसे याद कर लेंगे। ये बहुत ही ईजी है याद करना, तो हम लोग जो है ऐसे सिंपल तरीके से याद कर लेंगे सारे idioms को। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, to get into hot water. इसका मतलब होता है मुसीबत में होना, to be in trouble or difficulties. तो इसको हम लोग कैसे याद कर लेंगे, गर्म पानी, यानी गर्म पानी में होना कैसा होगा, ये बहुत ही मुसीबत में होना होगा। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, वेट ब्लैंकेट। इसका मतलब होता है किल जॉय, यानी कि जो लोगों की मौज मस्ती पर जो है पानी फेर देता है उसको कहते हैं वेट ब्लैंकेट। जैसे सर्दियों में जो है कोई अगर ब्लैंकेट में पानी, अ, डाल दे तो क्या हो जाएगा, बहुत ही गुस्सा आएगी, यानी कि मौज मस्ती पर जो है पानी फेर देगा। तो ये इसको हम लोग जो है ऐसे याद कर लेंगे। नेक्स्ट हमारा इडियम है एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड। इसका मतलब होता है कॉज ऑफ क्वारल, यानी विवाद या झगड़े का कारण। इसको हम लोग कह सकते हैं बोन ऑफ कंटेंशन, अभी हम लोग आगे पढ़े हैं, तो इसको हम लोग जो है याद कर लेंगे। जैसे एक एप्पल के लिए जो है झगड़े करने लगना, यानी क्या है, ये विवाद या झगड़े का जो है कारण है।
नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, पे डक्स एंड ड्रैक्स विथ, यानी मूर्खतापूर्वक धन का जो है खर्च करना। To spend the wealth property foolishly, यानी ये लोग देखिए जैसे अल्कोहल पी रहे हैं तो ये लोग क्या कर रहे हैं, पैसे को जो है बर्बाद कर रहे हैं अपने। इडियम्स जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देखिए इतनी बार जो एग्जाम में पूछा गया है। हमारा इडियम है बैकसीट ड्राइवर, इसका मतलब होता है पीछे रहकर जो है नियंत्रण का प्रयास, यानी a person who gives unwanted advice, बेकार की जो है सलाह देना। इसको हम लोग कैसे याद कर लेंगे, जो बैकसीट ड्राइवर यानी कि जो पीछे बैठे होते हैं वो लोग बेफजूल का जो है क्या देते हैं, सलाह देते हैं, तो इसको लोग हम लोग जो है ऐसे याद कर लेंगे। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, पुल अ लॉन्ग फेस, यानी लुक वेरी सैड, यानी बहुत ही उदास दिखना। इसको हम लोग कैसे याद कर लेंगे, अपने फेस को जो है लंबा खींचना, यानी कि बहुत ही ज़्यादा उदास दिखना। जैसे ये लड़की जो है उदास दिख रही है, तो इसको हम लोग जो है ऐसे याद कर लेंगे। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, कैट नैप, इसका मतलब होता है शॉर्ट स्लीप, यानी झपकी लेना। जैसे कोई बिल्ली होती है वो सोती रहती, जैसे कोई आवाज़ करता है तो वो तुरंत उठ जाती है, यानी कि कैट नैप लेना यानी झपकी लेना, छोटा सा स्लीप। नेक्स्ट हमारा इडियम है a close shave or a close call, इसका मतलब होता है अ नैरो एस्केप, बाल बाल बचना। जैसे ये वेल जो है, ये कौवा जो है थोड़ा सा वेल से जो है बच गया, नहीं तो अब तक जो है ये मर जाता, तो ये बहुत ही बाल बाल जो है बचा है, तो इसको हम लोग जो ऐसे याद कर लेंगे, बाल बाल बचना। नेक्स्ट हमारा इडियम है to play a second fiddle. Second fiddle इसको हम लोग ऐसे याद कर लेंगे, यहाँ पे लिखा है सेकंड, यानी सेकंड का मतलब दूसरे स्थान पे जो है रहना, तो ये बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ईजी है याद करना। नेक्स्ट हमारा इडियम है अ बॉटल नेक, इसका मतलब होता है a place where a road become narrow, अवरोध पैदा करना। जैसे यहाँ पे देखिए ये जो है ये गाड़ियाँ जो ऐसे खड़े हो गई हैं, एकदम बॉटल के नेक जैसी दिख रही हैं, तो इसको हम लोग जो है यानी अवरोध पैदा कर रही हैं, तो इसको हम लोग जो है ऐसे याद कर लेंगे। नेक्स्ट हमारा इडियम है एप्पल एंड ओमेगा, इसका मतलब होता है ए टू जेड, यानी प्रारंभ से जो है अंत तक। ए से हम लोग कहते हैं ना ए से जेड तक, या फिर अल्फा टू ओमेगा, अल्फा से ओमेगा तक, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इडियम है, तो हम लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट इडियम हमारा है any port in a storm, यानी कि डूबते को जो है तिनके का सहारा, any situation to a difficult situation, ये भी इडियम जो है हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इडियम हमारा क्या है, afraid of one's own shadow, यानी अपनी परछाई से जो है डर जाना। वह कैसा होगा, बहुत ही डरपोक होगा और बुजदिल होगा, वेरी टिमिड और फियरफुल हो जाएगा। जैसे ये जो है अपनी परछाई से जो है डर जा रहा है, तो ये कैसा, ये बहुत ही जो है डरपोक है।
नेक्स्ट इडियम हमारा क्या है, add fuel to the fire or flame. इसका मतलब होता है जलती आग में जो है घी डालना, यानी कि किसी भी मैटर को जो है और भी बेकार बना देना। जैसे ये जो है आगों में ये जो है क्या कर रहा है, पानी डाल रहा है आग में, लेकिन ये जो है क्या कर रहा है और पेट्रोल लेके खड़ा है, यानी कि जलती आग में जो पेट्रोल डाल दे रहा है, यानी सिचुएशन को जो है और बेकार बना दे रहा है। नेक्स्ट इडियम हमारा क्या है, एट वंस विट्स एंड। इसका मतलब होता है हैरान हो जाना, वरीड हो जाना, कंफ्यूज हो जाना। जैसे ये देखिए बहुत ही जो है कंफ्यूज हो गया है, तो क्या हो गया, ये हैरान हो गया है। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, एट डेजर्स ड्रॉन। इसका मतलब होता है घोर शत्रुता या जानी दुश्मन। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, a drop in the bucket or ocean. इसका मतलब होता है ऊँट के मुंह में जीरा, यानी कि जैसे कि हम लोग ओशियन में एक बूंद डालेंगे तो उसका कोई मतलब नहीं है, और very small amount compared with what is needed or expected. तो ये जो है ऊँट के मुंह में जीरे के जो है बराबर है। तो ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल इडियम है और हम लोग ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, a slap on the wrist. इसका मतलब होता है मतलब कि कंधे पे थपथपाना, यानी कि चेतावनी या हल्का जो है दंड देना, तो या अ माइल्ड पनिशमेंट हो जाएगा। जैसे ये जो है गलत काम किया है और इसकी माँ जो है इसको मार रही है, तो ये जो क्या कर रही है, इसको चेतावनी या हल्का दंड दे रही है कि अगली बार से जो है ये गलती ना करना। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, वेक द डॉग. इसका मतलब होता है ध्यान बटाना। जैसे कुत्ते को हम लोग कुछ देकर जो है उसका ध्यान जो है बटा देते हैं, उसको जो है एक साइड कर देते हैं, तो ये भी हम लोग को ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, टाई द कोट। इसका मतलब होता है शादी के बंधन में जो है बच जाना, टू गेट मैरिड। इसको हम लोग कैसे याद कर लेंगे, जैसे कि कोई इंसान तभी टाई लगाता है, टाई अच्छे से पूरा टाई वही लगाता है जब उसकी जो है शादी होने वाली रहती है, यानी कि शादी में बंधन में जो है बंध जाना। नेक्स्ट इडियम हमारा क्या है, thumb one's nose or somebody or something, यानी घृणा व्यक्त करना या ठेंगा दिखाना। जैसे ये आदमी जो है किसी को ठेंगा दिखा रहा है, यानी अपनी जो है घृणा को व्यक्त कर रहा है, टू एक्सप्रेस स्कॉर्न और रेडिकुल। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, let the cat out of the bag, यानी जो है रहस्य उजागर करना, रिवील अ सीक्रेट। जैसे ये जो है इसको जो है अपनी नानी को जो है सीक्रेट बता रही है, तो यानी क्या कर रही है, रहस्य को जो है उजागर कर रही है। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, टू ब्रेक द आइस, यानी चुप्पी तोड़ना, आइस को ब्रेक कर देना यानी जो है चुप्पी को तोड़ देना। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, to wrangle over an ass shadow, यानी व्यर्थ की बात पे जो है झगड़ा करना। इसको हम लोग कैसे याद कर लेंगे, जैसे कि एस शैडो के लिए जो है, शैडो परछाई के लिए जो है लड़ाई कर लेना, यानी कि व्यर्थ की बात पे जो है झगड़ा करना, to argue over trivial matters or things. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इडियम है। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है, पिन मनी, यानी जेब खर्च। हम लोग क्या करते हैं, अपनी मनी को जो है यानी पिन करके, यानी किसी न कहीं पे गुल्लक में या कहीं पे भी हम लोग सेव करके रखते हैं, यानी जेब खर्च के लिए हम लोग जो अपनी मनी को बचा के रखते हैं।
नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है? Build castles in the air, यानी हवाई किला बनाना। इसका मतलब क्या होता है? Dreams, hope or plans that are impossible or unrealistic, जो कि जो है पॉसिबल ना हो पाए उसका जो हम लोग बस ख्याल ख्याली पुलाव जो है बनाते हैं। हमारा इडियम क्या है? कॉक एंड बुल स्टोरी। इसका मतलब होता है एक झूठी कहानी। जो बचपन में जैसे हम लोग कहानियाँ सुनते थे, भेड़िया और कुत्ते की जो है कहानी सुनते थे, यह कैसी थी? बस एक बनावटी कहानी थी इंजॉयमेंट के लिए, और इसका जो है कोई भी जो है संबंध नहीं था रियल लाइफ से। इडियम को जो है ऐसे ही हम लोग ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी तो आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है? कट एंड ड्राइड, यानी बना बनाया तैयार हुआ, रेड रेडीमेड यानी। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है? डेड एज अ डोडो, यानी एकदम मुर्दे की तरह जो है मरा हुआ। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है? डच करेज। इसका मतलब होता है नशे का जोश या साहस। डच, इसको हम लोग कैसे याद कर लेंगे? डच से हम लोग याद कर लेंगे कि डच लोग जो है बहुत ही अल्कोहल पीते थे, यानी कि नशे का जोश या साहस। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है? Flog or beat a dead horse. इसका मतलब क्या होता है? व्यर्थ का जो है प्रयास करना। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है? Flog or beat a dead horse. इसका मतलब क्या होता है? व्यर्थ का जो है प्रयत्न करना या मुर्दे में जो है जान डालने की कोशिश करना। जैसे ये लोग जो है, ये घोड़ा जो है मर गया है, लेकिन ये लोग जो है इसको और तभी भी पीट रहे हैं, यानी इसको क्या कर रहे हैं, व्यर्थ का जो है प्रयास कर रहे हैं कि यह जो उठ जाएगा, लेकिन यह जो है क्या है, मर चुका है। Waste your effort by trying to do some things that is no longer possible, जो कि पॉसिबल ना हो उसे करने का जो क्या करना, प्रयास करना। नेक्स्ट इडियम हमारा क्या है? लायन शेयर। इसका मतलब होता है सबसे बड़ा हिस्सा, the largest part or portion of something, यानी इसको हम लोग कैसे याद कर लेंगे? लायन शेयर यानी जंगल में इतने ज़्यादा लोग होते हैं, लेकिन जो है लायन शेयर मतलब होता है जो सबसे बड़ा चीज, सबसे ज़्यादा कौन खाना खाता है? शेर खाता है। तो शेर का जो पार्ट होगा सबसे ज़्यादा होगा, तो इसको हम लोग कहेंगे लायन शेयर, यानी सबसे बड़ा जो है हिस्सा, सबसे बड़ा हिस्सा जो है शेर को ही मिलेगा। नेक्स्ट इडियम हमारा क्या है? स्कारलेट वुमेन। इसका मतलब होता है a prostitute or immoral women, यानी इसका मतलब होता है वैश्यवृत्ति होता है। नेक्स्ट हमारा इडियम क्या है? Take the bull by the horn. इसका मतलब होता है साहसपूर्वक मुसीबतों का जो है सामना करना। To do something difficult in a brave or determined way, यानी बहुत ही जैसे ये आदमी जो है इस बुल के साथ क्या कर रहा है, ये बहुत ही साहस के साथ जो है इसका मुकाबला कर रहा है। हमारा इडियम क्या है? हरकुलियन टास्क। इसका मतलब होता है एक कठिन कार्य, एक टफ टास्क। जैसे ये आदमी जो है एक जिम कर रहा है, यानी ये इसके लिए क्या है, एक कठिन टास्क है, इसका वेट लॉस करना।
नेक्स्ट इडियम हमारा क्या है, have an axe to grind. इसका मतलब होता है स्वार्थ सिद्ध करना यानी सेल्फिश होना। नेक्स्ट इडियम हमारा क्या है, kill two birds with one stone, यानी एक तीर से जो है दो शिकार करना। To achieve two result with a single effort. यहाँ पे देखिए ये जो है एक तीर से जो है दो निशाने कर रहा है, यानी दो चूड़ियों को जो है मार रहा है। तो इसको हम लोग जो है ऐसे याद कर लेंगे। Hope you like this video. अगर आपको वीडियो हमारी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thanks for watching this video.